नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल UmeshKVideos में। आप लोगों के लिए आज एक इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ। सोच रहा हूँ आप लोगों को सब अच्छा लगेगा, तो चलिए शुरू करें। तो आज का जो टॉपिक है दोस्तों, अपना यूट्यूब चैनल को सर्च में कैसे लाएं। दोस्तों बहुत लोगों का डाउट है कि यूट्यूब चैनल को सर्च लिस्ट में कैसे लाएं। यहाँ पे मैं आज आपको पांच टिप्स बताऊंगा जिससे कि आप अपने चैनल को सर्च में ला सकते हैं। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं दोस्तों तो मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो पहला जो पॉइंट है दोस्तों, यूनिक नेम। जैसे कि अपना चैनल का कोई यूनिक नेम डालना होता है तो हम लोग क्या, जो पहले जो यूट्यूबर्स होते हैं, नए यूट्यूबर्स होते हैं, वो क्या करते हैं कि कुछ भी हम लोग जो है चैनल का नाम दे देते हैं और बिना कुछ सोचे अपना चैनल खोल लेते हैं। यहाँ पे हमें पहले अपना यूनिक नेम सोचना है और अब जो भी वर्ड सोचे उसको आप यूट्यूब पे सर्च करना होगा। अगर वो नाम अवेलेबल है तो वो यूनिक नाम नहीं होगा दोस्तों। तब तक आप फिर नाम सर्च कर सकते हैं जब तक आपको एक यूनिक नाम मिले। जो आप फिर से सर्च करेंगे तो वो क्या होगा, वो नो रिजल्ट्स में दिखाएगा, सर्चिंग रिजल्ट्स not found. तभी आपको कुछ पता चलेगा, हाँ मेरा ये नाम जो है ये कुछ यूनिक सा नाम है। तब आप अपना चैनल का वो नाम दे सकते हैं और फिर अपना चैनल स्टार्ट कर सकते हैं। दूसरा जो होता है दोस्तों, अपलोड। जब हम कोई वीडियो अपलोड करते हैं चैनल पे तब हमें टैग देना होता है। जब हम उस टैग का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें हम कुछ अपना नाम भी डाल सकते हैं। जैसे हम अगर कुछ नाम मेरा जैसे कि हो सकता है UmeshKVideos है तो मैं उसको शॉर्ट में लिख सकता हूँ या कुछ बड़े अक्षर में लिख सकता हूँ। इससे क्या होगा ना, दो तीन लिखने से हमारा जो वीडियो है वो रैंक करेगा। तीसरा है जो दोस्तों, अपलोडिंग। अगर आप एक वीडियो अपलोड करते हैं उसको सर्च करके आप अपना वीडियो कहाँ है तो वो देखना चाहते हैं तो उससे आपका वीडियो रैंक नहीं करेगा। अगर आप ये समझ लीजिए आप एक वीडियो बना लिए, उसको आप देखते रहे मेरा वीडियो कहाँ है, कैसा है, मतलब कहाँ तक रैंक किया, नीचे है या ऊपर है, ऐसे आपका वीडियो रैंक नहीं करेगा। आपको क्या होगा ना, आपको क्या करना है, आपको एक वीडियो डाले नहीं, आप एक हफ्ते में कम से कम आठ दस वीडियो डाल दे, तब जाके आपका वीडियो अच्छा से ऊपर रैंक करेगा। और चौथा है दोस्तों, वीडियो बनाने का टॉपिक। हमें कुछ अच्छा टॉपिक चूज करना है जिसके ऊपर हम वीडियो बनाने से हमारा वीडियो जो है वो ऊपर रैंक करेगा। समझ लीजिए मैं एक वीडियो बना रहा हूँ जिसका मैंने वीडियो का दिया है, टाइटल दिया है नाम how to create thumbnail. तो आपको लिखना कैसे है इसको, वीडियो बनाने के बाद टैग में जाकर लिख सकते हैं आप how to create thumbnail और आपका चैनल का नाम ले सकते हैं, जैसे कि how to create thumbnail by UmeshKVideos। तो ये मैंने वीडियो बनाया है, तो क्या होगा, जो भी कोई ये वीडियो सर्च करेगा तो मेरा नाम पे वो टॉप पे दिखाएगा उसको कि हाँ ये वीडियो अवेलेबल है।
और आपको दोस्तों हैशटैग का भी यूज़ करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। डिस्क्रिप्शन में जाके आपको हैशटैग का यूज़ करना है और लिखना है हैशटैग, जैसे मैंने लिखा हुआ है आप देख सकते हैं हैशटैग UmeshKVideos। तो ये आप अपना चैनल का नाम लिख सकते हैं और आपका टॉपिक का भी नाम दे सकते हैं, जैसे how to create thumbnail, आप हैशटैग दे के लिख सकते हैं hashtag how to create thumbnail. इससे क्या होगा ना दोस्तों, आपका जो वीडियो है वो सर्चिंग में आएगा ज़्यादा। और जो लास्ट वाला टिप्स है दोस्तों वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये है कीवर्ड्स। जैसे कि आप अपना कीवर्ड्स लगा सकते हैं अपने जो वीडियो अपलोड कर रहे हैं, वो कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। आप जो कोई ब्राउज़र यूज़ कर रहे हैं उसको ओपन कर ले। जैसे कि मैं यहाँ जैसे आपको बता रहा हूँ क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया, उसमें यूट्यूब सर्च कर लिया। यूट्यूब सर्च करने के बाद यूट्यूब खुल जाएगा, तो आपका यूट्यूब स्टूडियो का जो है वो ऑप्शन दिखाएगा। यूट्यूब स्टूडियो का ऑप्शन वहाँ पे आप क्लिक कर ले। उसके बाद वहाँ के उसके साइड में सेटिंग्स का ऑप्शन होगा, वो सेटिंग्स पे आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको बेसिक इन्फो का ऑप्शन दिखाई देगा। ठीक है दोस्तों, उसमें आपको क्या करना है, उसके नीचे आप देखिएगा थोड़ा वहाँ पे कीवर्ड्स है, तो उसका हमें यूज़ करना है, अपना कुछ अच्छे कीवर्ड्स का यूज़ करना है। जैसे कि हमें यहाँ पे आपको बोल सकता हूँ मैं अपना कीवर्ड्स दूंगा UmeshKVideos। ठीक है, तो आप अपना चैनल का जो है वो कीवर्ड्स दे सकते हैं। ऐसे ही आप अपना तीन चार कीवर्ड्स दे सकते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अपना क्यूआर कोड को, जैसे कि आपका जो है कीवर्ड्स है उसको आप लिख सकते हैं, मतलब जैसे स्मॉल लेटर में कुछ लिख सकते हैं, कुछ कैपिटल लेटर करके, कुछ स्मॉल लेटर करके आप ऐसे लिख सकते हैं। जैसे कि उससे क्या होगा ना, आपका जो वीडियो है वो आ, सर्च में ज़्यादा आएगा। अगर कोई आपका सर्च करता है जैसे लिख के how to create thumbnail, तो आपका पहले वो दिखाएगा, तो आपका वीडियो जो है रैंक करेगा ऊपर। तो दोस्तों ये कुछ बेसिक स्टेप्स थे जो मैंने आपको बता दिया है। तो मैं आशा करता हूँ आप लोग ये स्टेप्स को फॉलो करें और अपने जो है चैनल को रैंक में लाए, अपने वीडियोस को रैंक पे लाए। तो दोस्तों आप लोग ये वीडियो को दो तीन बार देख लीजिए, आपको आइडिया हो जाएगा कैसे क्या करना है। तो एक बार में समझ में नहीं आएगा, आप दो तीन बार देख लेंगे तो आपको इजी हो जाएगा ये सब समझने में। ठीक है दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, जय जगन्नाथ।